हेलो एवरीवन, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा प्रैक्टिस सेट। आज की क्लास में हम करने वाले हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हमारे वन लाइनर क्वेश्चन। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, ईडन गार्डन क्रिकेट स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर क्या होगा? ईडन गार्डन क्रिकेट स्टेडियम ये कोलकाता में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये 22 अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व पृथ्वी दिवस के रूप में 22 अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, भारत में प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 24 दिसंबर को। तो 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाया जाता है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा पशु कौन सा है? तो इसका आंसर क्या होगा? ये है ब्लू व्हेल। ब्लू, ब्लू व्हेल जो है दुनिया का सबसे बड़ा पशु है। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो कौन सी है? ये है Sandal Peak. Very very important. Andaman Nicobar द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी का नाम है सैंडल पीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वार्षिक पुरस्कार मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो ये राजस्थान में जो वार्षिक पुष्कर मेला है ये राजस्थान में आयोजित किया जाता है। कौन सा है? पुष्कर मेला है। ये कहाँ पर लगता है? राजस्थान में लगता है, कार्तिक माह में अजमेर में ये लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में पुष्कर मेला किस माह में लगता है? तो ये नवंबर महीने में लगता है और ये कहाँ पर लगता है? ये राजस्थान के अजमेर में लगता है। नेक्स्ट है, रथ यात्रा का उत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है? तो इसका आंसर क्या है? रथ यात्रा है ये उड़ीसा के पुरी में आयोजित किया जाता है और जो कोणार्क सूर्य मंदिर है ये भी उड़ीसा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरी रथ, जो पूरी रथ यात्रा है वो किस भगवान के सम्मान में निकाली जाती है? तो ये भग, भगवान जो जगन्नाथ है इनके सम्मान में पूरी रथ यात्रा निकाली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, शहीद दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका आंसर क्या है? ये 30 जनवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, देवताल झील किस राज्य में है? तो ये उत्तराखंड राज्य में स्थित है। कौन सी है? देवताल झील है, उत्तराखंड राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है, भारत की सबसे लंबी झील कौन सी है? तो ये है वेबनाथ झील। कौन सी है? वेबनाथ झील जो है ये कहाँ पर है? ये भारत की सबसे लंबी झील है। कौन सी है? वेबनाथ झील है, ये भारत की सबसे लंबी झील है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है।
भारत में किसान दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर क्या होगा? ये 23 दिसंबर को भारत में किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एशिया की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो ये कौन सी है? ये है यांगजे नदी। कहाँ पर है? ये चीन में बहने वाली नदी है, जो एशिया की सबसे बड़ी नदी है। नेक्स्ट है, विश्व की सबसे बड़ी उड़ने वाली समुद्री पक्षी कौन सी है? तो जो सबसे बड़ा समुद्री पक्षी है उड़ने वाला, वह कौन सा है? ये है अल्बेट्रोस। कौन सा है? अल्बेट्रोस जो है विश्व की सबसे बड़ी उड़ने वाली समुद्री पक्षी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, लाल बहादुर क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पर है? तो जितने भी क्रिकेट स्टेडियम है उनको एक क्लास में कवर किया है। अगर वो आपने क्लास नहीं देखी है तो वहां पर देख लीजिए। भारत के जितने भी इम्पोर्टेंट क्रिकेट स्टेडियम से क्वेश्चन बनते हैं, जितने भी स्टेडियम है जो भी प्रमुख है वो सारे हमने कवर किए हैं, जो एग्जाम के जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं या जितने भी है भारत के सारे स्टेडियम उसमें कवर किए हमने, आप वो जरूर देखिए क्लास। तो लाल बहादुर क्रिकेट स्टेडियम है ये हैदराबाद में स्थित है। नेक्स्ट है, अर्जेंटीना की मुद्रा क्या है? तो ये है पेसो। कौन सी है? पेसो जो है अर्जेंटीना की मुद्रा का नाम है। नेक्स्ट है, विश्व की सबसे बड़ी जीवित पक्षी कौन सी है? तो ये है शुतुरमुर्ग। कौन सा है? शुतुरमुर्ग जो है ये विश्व का सबसे बड़ा जीवित पक्षी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? तो ये है सोनपुर का मेला। कहाँ पर लगता है? ये बिहार के सोनपुर में लगता है, जो कि एशिया का सबसे बड़ा मेला है। नेक्स्ट है, पपेटी किसका त्योहार है? तो किनका है? ये पारसियों का त्योहार है। आपको त्योहारों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो पपेटी है ये पारसियों के द्वारा मनाया जाने वाला त्योहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओणम किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तो ओणम जो है ये केरल राज्य का त्योहार है। इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, लोसांग उत्सव कहाँ मनाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो लोसांग उत्सव है ये सिक्किम राज्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट है, बिहार का प्रमुख त्योहार कौन सा है? तो यहाँ का जो प्रमुख त्योहार है वो है छठ पूजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छठ पूजा में किसकी पूजा की जाती है? तो इसमें भगवान सूर्य की पूजा की जाती है। ये बिहार राज्य का प्रमुख त्योहार है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, उत्तराखंड के किस मेले में दो गुटों के बीच पत्थर फेंकने की प्रथा है? तो ये देवीधुरा मेला है जिसमें दो गुटों के बीच में पत्थर फेंकने की प्रथा है। ये कहाँ का है? देवीधुरा मेला है, ये उत्तराखंड में आयोजित किया जाने वाला है।
नेक्स्ट है, रंगीन हीरे में अलग अलग रंग क्यों मौजूद होते हैं? तो ये अशुद्धियों के कारण हीरे में जो क्या होते हैं, रंगीन, जो ये इसमें अलग अलग रंग मौजूद होते हैं अशुद्धियों के कारण। नेक्स्ट है, किस राज्य के शासक को अंग्रेजों ने कुशासन के बहाने सत्ता से हटा दिया? तो ये हटाया था अवध के शासक को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्यजीत रे का संबंध किस क्षेत्र से है? तो इनका है फिल्म निर्देशन से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। सत्यजीत रे का संबंध किस क्षेत्र से है? तो ये फिल्म निर्देशन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काले धन के उन्मूलन के लिए सुझाव देने के लिए किस समिति का गठन किया गया था? तो ये किया गया था चेलैया समिति। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, चेलैया समिति है वो किससे संबंधित है? काले धन के उन्मूलन के लिए सुझाव देने के लिए चेलैया समिति का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएन ने संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन की स्थापना किस वर्ष की थी? तो ये की थी 1964 में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किन भौतिक किन भौतिक मात्राओं के आयाम एक समान है? तो किन के होते हैं? ये संवेग और आवेग के जो आयाम है वो एक समान होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? तो ये बॉम्बे से शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो ये हुआ था 8 अगस्त 1942 को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 को शुरू हुआ था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस भारतीय क्रांतिकारी ने आजाद हिंद फौज को बढ़ाने में सुभाष चंद्र बोस की मदद की? तो किन्होंने की थी? ये की थी रास बिहारी बोस ने सुभाष चंद्र बोस की मदद की थी। किसको बनाने में? आजाद हिंद फौज को आगे बढ़ाने में। नेक्स्ट है, संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन थे संविधान सभा के अध्यक्ष? Very very important question, exam में बहुत बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन। ये थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। दोस्तों अगर आपको क्लास पसंद आई है तो इसको लाइक भी कीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। क्लास को लास्ट तक देखिए, ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो क्लास से बने रहिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, कौन सा अक्षांश भारत से होकर गुजरता है? तो कर्क रेखा जो है भारत से होकर के गुजरती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, यह किसने प्रतिपादित किया कि भाग्य सब कुछ निर्धारित करता है और मनुष्य शक्तिहीन है? तो ये आजीविक ने प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चे का लिंग निर्धारण किसके गुणसूत्र द्वारा किया जाता है? तो ये पिता के गुणसूत्र के द्वारा बच्चे के लिंग का निर्धारण किया जाता है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, संसद के किसी सदस्य को अयोग्य ठहराने के विवाद के बारे में निर्णय लेने के लिए कौन अधिकृत है? कौन अधिकृत है? ये है राष्ट्रपति। कहाँ पे? संसद के किसी भी सदस्य को अयोग्य ठहराने के विवाद के बारे में निर्णय लेने के लिए राष्ट्रपति अधिकृत है। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमारे ज्ञान के मुख्य स्रोत क्या है? ये है पुरातात्विक खनन से जो है सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमें पता चला है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ये है अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 20 दिसंबर को। 20 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, धर्मशास्त्र में भूमि राजस्व की दर क्या बताई गई थी? तो ये बताई गई थी एक बटा छह। नेक्स्ट है, लोकसभा को एक वर्ष में कम से कम कितनी बार सत्र के लिए बुलाया जाता है? ये बुलाया जाता है तीन बार। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, यदि केंद्रीय बैंक द्वारा नगद आरक्षित अनुपात को कम कर दिया जाता है तो ऋण निर्माण पर उसका क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उसके जो ऋण निर्माण है उसमें वृद्धि होगी। क्या है? केंद्रीय जो केंद्रीय बैंक द्वारा नगद आरक्षित अनुपात को कम कर दिया जाए तो ऋण निर्माण में वृद्धि होगी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मकर रेखा और भूमध्य रेखा दोनों किस देश से होकर गुजरती है? ये ब्राजील देश से होकर के गुजरती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन कब कम किया जा सकता है? तो ये वित्तीय आपातकाल के दौरान उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन कम किया जा सकता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार कहाँ मिला था? तो ये मिला था मोहनजोदड़ो में। तो सिंधु घाटी सभ्यता पे अलग से क्लास बनी हुई है, वो क्लास आप देख सकते हो, उसमें सारे क्वेश्चन सिंधु घाटी से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बनते हैं कवर किए हैं, वो क्लास आप जरूर देखिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मौर्य दरबार में ग्रीस के राजदूत का नाम क्या था? तो कौन आया था ग्रीस का राजदूत? ये था मेगस्थनीज। कौन था मौर्य दरबार में जो ग्रीस के राजदूत थे वो थे मेगस्थनीज। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सम्राट अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया था? तो ये उपगुप्त से प्रभावित होकर अशोक ने बौद्ध धर्म को अपनाया था। तो ये आज की हमारी क्लास थी। आपको ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताइए, अपने दोस्तों में भी इसको शेयर कीजिए। दोस्तों अगर आपने क्लास को लाइक नहीं किया है तो इसको लाइक भी कीजिए, हमारे चैनल से जुड़े रहिए और ऐसे ही क्लासें हम आपके लिए रोज लाते रहेंगे। तो क्लास से बनिए, क्लास को रोज देखिए। तो मिलते हैं कल की क्लास में।